Afghanistan के मुद्दे पर सरकार ने सर्वदलीय बैठक बुलाई है। सर्वदलीय बैठक में AIMIM नेता Asaduddin Owaisi साहब भी थे। सर, बैठक करीबन जो है दो ढाई घंटे तीन घंटे तक चली। क्या बैठक के बाद में आप लोग संतुष्ट हैं?
नहीं, मैं तो मुतमईन नहीं हूँ। जो हमने सवालात उठाए थे उसका गोलमोल जवाब सरकार ने दिया। मीटिंग बड़ी लंबी रही, उन्होंने जो प्रेजेंटेशन दिया उसकी कॉपी भी दी, मगर जो सवालात हम उठाए उसका तो जवाब ही नहीं दिए। भाई आप सिर्फ वेट एंड वॉच कह रहे हैं, भाई वेट एंड वॉच आपके नेबरहुड में ही हो रहा है और आप वेट एंड वॉच कर रहे हैं। अगर हमारे पास कंटिजेंसी प्लान नहीं था, हमने अमेरिका पर बहुत ज़्यादा हमने भरोसा किया, और जब ब्लिंकन आए थे <clears throat> आज से एक महीना से कम टाइम में, तो पार्लियामेंट में जयशंकर साहब ने स्टेटमेंट दिया कि US and India are on the same page on Afghanistan. अब भाई ग्रीन जोन से जब अमेरिका निकल जाता है, भारत को नहीं कहता है, और हम अपने एम्बेसी के स्टाफ को निकालना चाहते हैं, अमेरिका हमको सिक्योरिटी प्रोवाइड नहीं करता। चिनोक्स अमेरिका के पास है तो हमको बड़ा एयरक्राफ्ट सी सेवन जिसको कहते हैं वो लाना पड़ा, अमेरिका वो भी नहीं देता। तो क्या कोऑपरेशन है आपका यूएस से? और फिर अगर आप सैंक्शन कमेटी का चेयरमैन भारत है, तो taliban के सौ लीडर को डेजिग्नेटेड टेररिस्ट करार दे दिया गया है, तो क्या भारत उनको डी डेजिग्नेट करेगा? और अगर नहीं करेगा तो फिर क्या वो भूल गए कि यही हक्कानी नेटवर्क हमारे एक डिप्लोमेट को काबुल में एम्बेसी में बम ब्लास्ट में उसकी मौत हुई थी। और फिर और अगर नहीं करते तो फिर आप यूएपीए में करेंगे क्या? यूएपीए लॉ में टेररिस्ट करते हैं, अगर वो भी नहीं करेंगे तो बीजेपी को अपने तमाम स्पोक्स पर्सन को सख्ती से कहना चाहिए कि हर एक को तालिबानी बोलना बंद करे। मैं ये पॉइंट उठाया हूँ तो अब ये इसका जवाब नहीं है। और लॉन्ग टर्म वीज़ा आपने कैंसिल कर दिया, ई वीज़ा के लिए देरी हो रही। हमने जो अफगानी नेशनल वहाँ पर काम करते थे एम्बेसी में, उनको नहीं लाया। मैंने ये भी पूछा कि अफगानी इंडियन को छोड़कर आपने अफगानियों कितनों को वीज़ा दिया ह्यूमैनिटेरियन ग्राउंड्स पे, उसका भी कोई जवाब नहीं। सब गोल मोल जवाब, ऐसा हम कर रहे हैं, हम इनसे बात कर रहे हैं।
चर्चा के दौरान क्या इस बात को लेकर भी जो चर्चा हुई है या आशंका जाहिर की कि क्योंकि taliban Afghanistan में, में कब्जा कर चुका है, लिहाजा उससे जो भारत में क्रॉस बॉर्डर टेररिज्म है उसका भी खतरा बढ़ेगा?
यकीनन बढ़ेगा। कौन इनकार कर रहा है इसे? कौन कौन इनकार कर, सब जितने स्ट्रेटेजिक सिक्योरिटी एक्सपर्ट्स हैं वो इस बात को कह रहे हैं। तो आप क्या करने वाले हैं उसके लिए? बहुत से ये, ये आपका सवाल बिल्कुल सही है, इसका जवाब देना पड़ेगा। आपके चीफ ऑफ डिफेंस स्टाफ का स्टेटमेंट हमारे सामने है, आप और हम नहीं कह रहे हैं, वो खुद कह रहे हैं। भाई टू फ्रंट छोड़िए, वन फ्रंट के लिए तैयार हो जाइए आप, चीन बैक करेगा पूरा पाकिस्तान को। तो ये, ये तो, ये तो है ना, ये सब तब्दीलियां होंगी और इस पर देखिए क्या होता है।